हेलो दोस्तों, मैं ऋतिक चौधरी स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल डीएम हिंदी पे। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम Google Analytics को बिल्कुल ही basic से सारी चीज़ों को इन डिटेल में समझेंगे और देखेंगे किस प्रकार से हम Google Analytics का अकाउंट सेटअप करते हैं, किस प्रकार से हम Google Analytics कोड को अपने वेबसाइट में लगाते हैं और किस प्रकार से Google Analytics को प्रॉपर तरीके से यूज करते हैं। सारी चीज़ों को हम इस पर्टिकुलर वीडियो में इन डिटेल में और stepwise सीखेंगे। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखें, ताकि आप इस वीडियो को देखने के बाद किसी वेबसाइट का easily Google Analytics account setup कर पाएँ और उसे यूज कर पाएँ। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप complete advance digital marketing, blogging, SEO और भी कई सारे डिजिटल मार्केटिंग के important modules free of cost सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर लें, क्योंकि इस चैनल के जरिए आपको कंप्लीट एडवांस डिजिटल मार्केटिंग के साथ साथ एक WhatsApp Group भी प्रोवाइड किया जाता है, जिसके जरिए आप डिजिटल मार्केटिंग से जुड़े किसी भी तरह के डाउट्स को 24/7 क्लियर कर सकते हैं, ताकि आप प्रॉपर तरीके से कंप्लीट डिजिटल मार्केटिंग सीख पाएँ। तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बिल को जरूर ऑन कर लें, ताकि आपको आने वाले सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन प्रॉपरली और सबसे पहले मिल पाए। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको WhatsApp Group का लिंक मिल जाएगा, आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए अब हम Google Analytics को प्रॉपर तरीके से समझते हैं और देखते हैं किस प्रकार से Google Analytics account को सेटअप किया जाता है। तो इसके लिए सिंपली मैं आपको गूगल पे लेकर के चलता हूँ और यहाँ पे आने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे सर्च बार में टाइप करना है Google Analytics. जैसे ही आप यहाँ पे Google Analytics टाइप करोगे, आप यहाँ पे देख सकते हो Google Analytics मैंने टाइप करा और यहाँ पे जो फर्स्ट साइट आ रही है analytics dot google dot com, इस पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप Google Analytics पे क्लिक करोगे, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद सिंपली आपको स्टार्ट मेजरिंग पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार का फॉर्म देखने को मिलेगा जिसको आपको फिलअप करना है। यहाँ पे आपको माई न्यू अकाउंट नेम, यहाँ पे आपको कुछ एक अकाउंट नेम दे देना है। जिस प्रकार से मेरे वेबसाइट का जो नेम है मैं यहाँ पे वो डाल देता हूँ। तो सिंपली मैं एक न्यू वेबसाइट पे आपको Google Analytics setup करके दिखाऊंगा। उस वेबसाइट का नाम यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। उसका सिंपली यहाँ से आपको इसे भी क्लिक कर लेना है। इसे भी टिक करने के बाद सिंपली यहाँ से आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको प्रॉपर्टी नेम डालने के लिए आएगा। तो यहाँ पे आप अपने वेबसाइट का नाम या फिर आप अपने वेबसाइट से रिलेटेड यहाँ पे कुछ एक नाम डाल सकते हैं, जिससे कि आप अपने वेबसाइट को जान पाएँ और उसे ट्रैक कर पाएँ। तो यहाँ पे मैं अपने वेबसाइट का नेम ही डाल देता हूँ। उसके बाद सिंपली यहाँ से आपको अपने कंट्री को सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ से अपने कंट्री को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद हमें यहाँ से करेंसी को सिलेक्ट करना है। यहाँ तो आप या तो इंडियन रुपीज़ सेलेक्ट कर सकते हैं अगर इंडिया के हैं तो, या तो आप डॉलर कर सकते हैं। मैं इंडियन रुपीज़ सिलेक्ट करूँगा। इसके लिए मैं सिंपली यहाँ पे इंडिया टाइप करूँगा। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो शो एडवांस्ड ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर आपको क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो ऐसा कुछ नहीं है जिसे हमें टिक या अनटिक करना है। उसका सिंपली आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे कुछ इस प्रकार का आपको देखने को मिलेगा। उसका सबसे पहला ऑप्शन है यहाँ पे इंडस्ट्री कैटेगरी। यहाँ से आपको इंडस्ट्री कैटेगरी को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे कैटेगरी है, auto vehicle, beauty, fitness, Games, health, hobbies, home garden, news. तो यहाँ पे जो भी आपके वेबसाइट का कैटेगरी है उसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। और अगर कुछ भी समझ ना आ रहा हो तो सिंपली यहाँ से आपको अदर पे क्लिक करना है। जैसे आप अदर पे क्लिक करोगे उसके बाद आपको बिजनेस साइज पे सिलेक्ट करना है। तो अगर आपकी कोई कंपनी है और उनका अगर ज़्यादा एम्प्लॉय है तो यहाँ पे आप उसके अकॉर्डिंग सिलेक्ट कर सकते हो। लेकिन ये मेरा पर्सनल वेबसाइट है तो सिंपली मैं यहाँ पे स्मॉल पे सिलेक्ट करूँगा जहाँ पे वन टू टेन एम्प्लॉयज़ है। उसके बाद दोस्तों नीचे आना है, यहाँ आप देख सकते हो how do you intend to use Google Analytics with your business, मतलब कि मैं किस पर्पज से Google Analytics को यूज कर रहा हूँ वो यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो जो भी आपका पर्पस हो Google Analytics को यूज करने का यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो मेजर कस्टमर इंगेजमेंट, मतलब कस्टमर इंगेजमेंट को ऑप्टिमाइज माई साइट, या फिर measure data, optimize my advertising cost, conversion, online sales. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि सारी चीज़ें आ रही है। तो मैं यहाँ से जल्दी से सारी चीज़ों को सिलेक्ट कर लेता हूँ जिस भी वजह से मैं Google Analytics यूज कर रहा हूँ। और अगर आपको लग रहा हो कि यहाँ से आप सारी चीज़ों को ट्रैक करना चाहते हो, सारी चीज़ों को एनालाइज करना चाहते हो, तो सिंपली यहाँ से आप सारी चीज़ों को सिलेक्ट कर लें। तो यहाँ से अपने पर्पस को सिलेक्ट करने के बाद सिंपली आप क्रिएट पे क्लिक करें। जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे आप यहाँ पे देख सकते हो एक्सेप्ट टर्म एंड कंडीशन का आ रहा है। आप चाहे तो इस एग्रीमेंट को पढ़ सकते हैं, जो भी इनका टर्म एंड कंडीशन है उसे आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे I also accept पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से अपने कंट्री को सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ से अपने कंट्री को सिलेक्ट कर लेता हूँ, इंडिया में यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद आप देख सकते हो एक और भी यहाँ पे I accept term and condition है, तो इसे भी आपको एक बार देख लेना। अगर आप चाहें तो इसे भी पढ़ सकते हैं। उसके बाद इस पर आपको टिक करना है। उसके बाद आपको सिंपली I accept पे क्लिक करना है। जैसे ही आप I accept पे क्लिक करोगे कुछ इस प्रकार से आपके सामने आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ से आपको सेव पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे सेव पे क्लिक करोगे आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारे पास तीन प्लेटफॉर्म आ रहा है। चूज अ प्लेटफॉर्म वेब, मतलब अगर वेबसाइट के लिए आप Google Analytics यूज करना चाहते हो तो यहाँ पे सिलेक्ट करना है। एंड्रॉयड ऐप के लिए करना चाहते हो तो यहाँ पे, या फिर अगर आईओएस ऐप के लिए करना चाहते हो तो यहाँ पे। तो सिंपली हमें वेबसाइट के लिए करना है। यहाँ पे मैं वेब पे क्लिक करूँगा। जैसे ही मैंने वेब पे क्लिक करा आप यहाँ पे देख सकते हो वेबसाइट का यूआरएल एंटर करने को बोल रहा है, उसके बाद स्ट्रीम नेम एंटर करने को बोल रहा है। तो सिंपली मैं यहाँ से वेबसाइट को ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हो ये बिल्कुल ही न्यू साइट है अभी। तो यहाँ से मैं अपने वेबसाइट के यूआरएल को कॉपी कर लेता हूँ और सिंपली यहाँ पर आकर के अपने वेबसाइट के यूआरएल को पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ आप देख सकते हो H T T P S already है, तो यहाँ से आप इन्हें हटा दें। उसके बाद इसे हटाने के बाद आप सिंपली यहाँ पे स्ट्रीम नेम डाल दें। स्ट्रीम नेम आप जो चाहें डाल सकते हैं। यहाँ पे जैसे आप देख सकते हो एग्जांपल के लिए बताया गया माई वेबसाइट, तो आप जो भी चाहें यहाँ पे आप डाल सकते हैं। लेकिन अगर आपको यहाँ पे कुछ भी समझ नहीं आ रहा तो यहाँ पे आप अपने फिर से वेबसाइट का नाम यहाँ पे डाल सकते हैं।
तो जो भी आपको स्ट्रीम नेम रखना है यहाँ पे आप स्ट्रीम नेम डाल दें। उसके बाद यहाँ पे क्रिएट स्ट्रीम पे क्लिक करना है। जैसे मैंने क्रिएट स्ट्रीम पे क्लिक करा, आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे कंप्लीट डाटा आ चुका है कि किस प्रकार से हमारी वेबसाइट का ट्रैकिंग कोड क्या है, सारी चीज़ें यहाँ पे आ चुका है, वेरीफाई करने के लिए आ चुका है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये एनालिटिक्स कोड है जिसे हमें अपने वेबसाइट में सेटअप करना होता है और इसी कोड के वजह से हमारे वेबसाइट के ट्रैफिक को हम ट्रैक कर पाते हैं। अगर ये हमारे वेबसाइट में मिसिंग हो जाए तो हम अपने वेबसाइट के ट्रैफिक को Google Analytics के थ्रू ट्रैक नहीं कर पाएंगे। इसलिए अगर आपको कभी लग रहा हो कि Google Analytics प्रॉपरली काम नहीं कर रहा, आपके वेबसाइट के ट्रैफिक को प्रॉपर तरीके से ट्रैक नहीं कर पा रहा है, तो आप सिंपली अपने वेबसाइट में जा करके Google Analytics कोड को चेक कर लें और अगर वहाँ पे मिसिंग है तो सिंपली यहाँ पे आकर के फिर से इसे कॉपी करके अपने वेबसाइट में एंटर कर दें। अभी मैं वो आपको बताऊंगा किस प्रकार से इसे हम एंटर करते हैं, किस प्रकार से हम इस कोड को अपने वेबसाइट में सेटअप करते हैं। तो आप यहाँ पे सिंपली देख सकते हो कि आपने जो भी स्ट्रीम यूआरएल डाला था यहाँ पे आ रहा है, स्ट्रीम नेम जो अभी आपने डाला था वो यहाँ पे आ रहा है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि वेरीफाई करने के लिए हमें यहाँ पे गूगल टैग मैनेजर सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है। अभी मैं बताऊंगा किस प्रकार से इसे हम वेरीफाई करते हैं ताकि हम प्रॉपर तरीके से अपने वेबसाइट के ट्रैफिक को एनालाइज कर पाएँ। तो दोस्तों वर्डप्रेस साइट में मैं इसे करने का दो तरीका बताऊंगा, जो भी आपको इजी लग रहा हो दोनों तरीके से आप वेरीफाई कर सकते हैं। और ये सबसे ज़्यादा इजी मेथड है Google Analytics account को सेटअप करने का। तो सिंपली यहाँ से आप देख सकते हो कि एक तो मेरे को कोड मिल रहा है, उसके बाद अगर आप नीचे जाओ तो यहाँ पे आप देख सकते हो गूगल साइट टैग मिल रहा है। मैं इन दोनों चीज़ों से अपने वेबसाइट को Google Analytics वेरीफाई करा सकता हूँ। या तो आप इस कोड को सेटअप कर दें या तो आप इसे सेटअप कर दें। आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो कोड आ रहा है इसमें भी हमारा एनालिटिक्स कोड है जो कि हमें यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों में एनालिटिक्स कोड है, तो एनालिटिक्स कोड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ किस प्रकार से हम Google Analytics account को अपने वेबसाइट से कनेक्ट करते हैं, सेटअप करते हैं। तो सिंपली आपको अपने वेबसाइट को ओपन कर लेना है। यहाँ आप देख सकते हो मैं वर्डप्रेस के डैशबोर्ड पे आ चुका हूँ। यहाँ पे मैं आपको दो प्लगइन के थ्रू बताऊंगा, आपको जो भी ईजी लगे, आपको जो भी कंफर्टेबल लगे आप उसे यूज कर सकते हो। सिंपली मैं यहाँ से गया ऐड न्यू प्लगइन पे, यहाँ पे आपको सर्च करना है इंसर्ट हेडर एंड फुटर। जैसे ही आप यहाँ पे insert header and footer search करेंगे आपको यहाँ पे सबसे पहला प्लगइन ही दिख जाएगा इंसर्ट हेडर्स एंड फुटर्स। तो इसे आपको इंस्टॉल now करना है। इंस्टॉल करने के बाद इस प्लगइन को आप एक्टिवेट कर लें। दोस्तों ये प्लगइन बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। दोस्तों इस प्लगइन का बेसिकली यूज़ तब होता है जबकि हमें अपने वेबसाइट में हेड सेक्शन में या फिर फुटर सेक्शन में या फिर बॉडी सेक्शन में कोड लगाना हो किसी भी प्रकार का, तो इस प्लगइन के थ्रू हम इजीली अपने वेबसाइट में किसी प्रकार का कोड लगा सकते हैं। तो आप अपने वर्डप्रेस वेबसाइट में इस प्लगइन को जरूर इंस्टॉल कर लें। उसके बाद इसे मैं एक्टिवेट कर लेता हूं। तो आप देख सकते हैं thank you for installing header and footers. उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे सेटिंग्स पे आना है। उसके बाद आपको यहाँ पे इंसर्ट हेडर एंड फुटर दिख जाएगा जो आपने अभी इंस्टॉल करा है। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है।
जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आप यहाँ पे देख सकते हैं script in header, script in body और स्क्रिप्ट इन फुटर। अगर आपको कोई भी कोड हेडर में लगाना है तो यहाँ आप टाइप कर देंगे, अगर आपको कोई भी कोड बॉडी में लगाना है तो यहाँ पे आप पेस्ट करेंगे, या फिर फुटर में लगाना है तो यहाँ आप पेस्ट करेंगे। तो सिंपली फिर से मैं Google Analytics पे चलता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है, copy the global site tag into the head section of your HTML और if you are website builder, WordPress, Shopify etcetera. मतलब कि यहाँ पे जो हमें कोड मिल रहा है इसे सिंपली कॉपी करना है और अपने वेबसाइट के हेड सेक्शन में इसे जाकर के पेस्ट कर देना है। तो सिंपली यहाँ से मैं आता हूँ अपने वेबसाइट के हेड सेक्शन में, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि स्क्रिप्ट इन हेडर। तो सिंपली मैंने जो अभी कोड कॉपी करा उसे मुझे यहाँ पे पेस्ट कर देना है। उसके बाद सिंपली आपको नीचे आना है और यहाँ पे सेव का बटन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव पे क्लिक करोगे ये कोड हमारे वेबसाइट में ऐड हो चुका है। दोस्तों अगर आप गूगल साइट टैग के थ्रू वेरीफाई करते हो तो सिंपली ये प्रोसेस होता है कि यहाँ से आप इसे कॉपी कर लें। उसके बाद अगर आपको थोड़ी बहुत कोडिंग की नॉलेज है, समझ आती है, तो आप अपने थीम एडिटर में जा करके यहाँ से आपको थीम एडिटर का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हो, वहाँ से भी आप अपने वेबसाइट के हेड सेक्शन में लगा सकते हैं। और अगर आप अपने वेबसाइट के कोडिंग को नहीं छेड़ना चाहते तो सिंपली आपको insert header and footer plugin को इंस्टॉल करना है और हेड सेक्शन में सिंपली जाकर के यहाँ से आपको गूगल साइट टैग के कोड को कॉपी करना है और यहाँ पे आपको आकर के पेस्ट कर देना है और सिंपली सेव के बटन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों ये तो हो गया पहला तरीका, लेकिन अगर आप इंसर्ट हेडर एंड फुटर के थ्रू नहीं करना चाहते हैं तो सिंपली एक और तरीका है, उसके लिए आपको दूसरा प्लगइन का यूज़ करना पड़ेगा। यहाँ से आपको आकर के ऐड न्यू पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ पे पिक्सल योर साइट को टाइप करना है। जैसे ही आप यहाँ पे पिक्सल योर साइट को टाइप करोगे यहाँ पे आपको एक प्लगइन देखने को मिलेगा, उसे आपको इंस्टॉल और एक्टिवेट कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि pixel your site your smart pixel tag manager, इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है और एक्टिवेट कर लेना है। उसके बाद सिंपली आपको क्या करना है, जैसे ही आप इसे यहाँ पे इंस्टॉल और एक्टिवेट करेंगे, चलिए मैं आपको करके दिखा देता हूँ। मैंने इसे इंस्टॉल करा, उसके बाद मैं इसे यहाँ से एक्टिवेट कर लूँगा। तो ये प्लगइन एक्टिवेट हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो पिक्सल योर साइट का यहाँ पे आपको आइकॉन देखने को मिलेगा। तो सिंपली आपको इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप जैसे क्लिक करोगे और थोड़ा जब स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो योर Google Analytics, यहाँ पे आपको क्लिक फॉर सेटिंग पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो गूगल एनालिटिक्स ट्रैकिंग आईडी। तो सिंपली क्या करना है आपको, यहाँ से अपने Google Analytics पे आना और यहाँ पे आप जो मेजरमेंट आईडी जिसके बारे में मैंने अभी आपको पहले भी बताया था उसे आपको सिंपली कॉपी करना है और यहाँ पे आकर के इसे सिंपली आपको पेस्ट कर देना है। जैसे ही आप इसे यहाँ पे पेस्ट करेंगे और नीचे आकर के इसे सेव बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो सेव सेटिंग का ऑप्शन मिल रहा है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो ये कोड आपके वेबसाइट में ऐड हो जाएगा। तो दोस्तों मैंने आपको दो आसान तरीका बताया जिसके द्वारा आप अपने Google Analytics कोड को अपने वेबसाइट में सेटअप कर सकते हैं। पहला तो मैंने आपको बताया कि गूगल टैग का जो ऑप्शन है वहां से आपको उस कोड को कॉपी करना है और यहां से आपको insert header and footer plugin को इंस्टॉल करके आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है, या फिर आप अपीयरेंस में जाकर के थीम एडिटर में जाकर के हेड सेक्शन में आप उसे पेस्ट कर सकते हो। जैसे मैं थीम एडिटर में गया तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि मुझे यहाँ पे हेडर फुटर सारी चीज़ों का ऑप्शन मिल जाएगा।
यहाँ पे आप देख सकते हो थीम हेडर का ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ भी आकर के आप उसे पेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको कोडिंग की थोड़ी बहुत भी नॉलेज है तो यहाँ पे आकर के आप हेडर सेक्शन में उस कोड को पेस्ट कर सकते हैं, या फिर सिंपली मैंने आपको बता दिया कि अगर आपको ज़्यादा इन चीज़ों की नॉलेज नहीं है तो सिंपली आपको क्या करना है, सिंपली आपको इंसर्ट हेडर एंड फुटर का प्लगइन इंस्टॉल करना है जो भी मैंने आपको दिखाया, और उसमें आकर के आपको हेडर सेक्शन में सिंपली उस कोड को यहाँ पे पेस्ट कर देना है जिस प्रकार से मैंने यहाँ पे आपको अभी करके दिखाया। या फिर मैंने आपको दूसरा तरीका भी बताया। तो इस प्रकार से आपकी वेबसाइट Google Analytics से कनेक्ट हो जाएगा और आपके वेबसाइट पे जो भी ट्रैफिक आएगा ईजिली Google Analytics उसे ट्रैक कर पाएगा। तो अब हम देखते हैं किस प्रकार से हम उसे ट्रैक करते हैं। तो यहाँ से तो हमने इसे वेरीफाई कर रखा है, तो उसके बाद सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ से इसे आपको कट कर देना है। जैसे आप यहाँ पे कट करोगे आप यहाँ पे देख सकते हो कि आपका प्रॉपर्टी वगैरह सेटअप हो चुका है। सिंपली आप यहाँ पे जब रिपोर्ट्स पे जाओगे और यहाँ पे आप देख सकते हो जिस तरीके से आपको एक Google Analytics account देखने को मिलता है वो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है। जो भी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है real time acquisition, engagement, monetization, demographics, यहाँ पे सारी चीज़ें आपको प्रॉपर तरीके से देखने को मिल रही है। और अगर मैं आपको दिखाऊं कि हमारे वेबसाइट पे ट्रैफिक को प्रॉपर तरीके से ट्रैक कर पा रहा है या नहीं, तो सिंपली मैं अपने मोबाइल डिवाइस से इस वेबसाइट पे जाता हूँ और देखता हूँ कि क्या ट्रैफिक को ये प्रॉपर तरीके से ट्रैक कर पा रहा है या नहीं। तो मैंने अपने मोबाइल डिवाइस में वेबसाइट को ओपन कर लिया। उसके बाद सिंपली आपको रियल टाइम पे क्लिक करना है। उसके बाद हम यहाँ पे देखते हैं कि क्या कोई यूजर आ रहा है यहाँ पे रियल टाइम में। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैंने मोबाइल डिवाइस में इस वेबसाइट को ओपन कर लिया है और यहाँ पे आ रहा है कि मैंने मोबाइल डिवाइस में ओपन करा है और यहाँ पे एक विजिटर्स है और यहाँ पे आप ये लोकेशन भी देख सकते हो कि यहाँ पे दिल्ली आ रहा है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो कि कुछ मिनट के अंदर ही मैंने प्रॉपर तरीके से अपने वेबसाइट में कोड को सेटअप कर दिया और प्रॉपर तरीके से एक Google Analytics account को ओपन कर लिया। तो दोस्तों ये तो आपको समझ आ गया होगा कि किस प्रकार से Google Analytics से अकाउंट ओपन करते हैं, सेटअप करते हैं, किस प्रकार से अपनी वेबसाइट से कनेक्ट करते हैं, किस प्रकार से अपने वेबसाइट में Google Analytics के ट्रैकिंग आईडी को लगाते हैं। अब हम शॉर्ट में समझ लेते हैं कि किस प्रकार से हम Google Analytics को यूज करते हैं। तो दोस्तों सिंपली आप यहाँ पे देख सकते हो रियल टाइम में आप अब जाओगे तो जो भी रियल टाइम में चल रहा होगा यहाँ पे आपको मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो जैसा कि मैंने आपको दिखाया कि एक यूजर है तो यहाँ पे आ रहा है कि अभी वेबसाइट पे एक यूजर है और वो भी किसके थ्रू आया हुआ है, तो मोबाइल फोन्स के थ्रू। अगर यहाँ पे डेस्कटॉप के थ्रू आएगा तो यहाँ पे आपको डेस्कटॉप के थ्रू कितने परसेंट लोग आए हुए हैं, मोबाइल फोन्स के थ्रू कितने परसेंट लोग आए हुए हैं, वो सारी चीज़ों का डाटा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे लोकेशन भी देख सकते हो कि किस लोकेशन से आया हुआ है। उसका जैसे आप नीचे जाओगे यहाँ पे आप देख सकते हो कि किस सोर्स से आया हुआ है। अगर ऑर्गेनिक सोर्स से आया होगा तो यहाँ पे वो आएगा, अगर सोशल मीडिया से आया होगा तो यहाँ पे सोशल आएगा, डायरेक्ट आया होगा वेब डोमेन टाइप करके तो यहाँ पे आपको डायरेक्ट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों जो भी सोर्स होगा यूजर के आने का आपके वेबसाइट पर, तो दोस्तों उसके बाद यहाँ पे आपको ऑडियंस देखने को मिलेगा। उसके बाद किस पेज पे यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरा होम पेज पे है। उसके बाद इजिली आप देख सकते हो कि किस पेज पे विजिटर्स है, तो होम पेज पे विजिटर्स है। तो सिंपली दोस्तों यहाँ से आकर के आप सारी चीज़ों को ट्रैक कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आप एक्विजिशन पे जैसे ही जाओगे एक्विजिशन का ओवरव्यू आपको मिलेगा।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक्विजिशन का ओवरव्यू मिल रहा है सेम चीज़, क्योंकि अभी मैंने जस्ट अकाउंट सेटअप कराया तो बहुत सारा डाटा नहीं है अभी हमारे एनालिटिक्स अकाउंट में, तो हमें बहुत सारी चीज़ों का यहाँ से आइडिया नहीं लग पाएगा। लेकिन एक ब्रीफ आपको समझ आ रहा होगा कि यहाँ से हम सारी चीज़ों को user acquisition, traffic acquisition, engagement को यहाँ से हम ट्रैक कर सकते हैं। उसके बाद अगर किसी के लोकेशन को ट्रैक करना है तो यहाँ से डेमोग्राफिक्स पे जा करके उसका डेमोग्राफिक्स ओवरव्यू पे अगर हम जाएंगे तो जिस भी लोकेशन से यूजर आ रहा होगा उन सारी चीज़ों का डाटा हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा। आप यहाँ पे देख सकते हो किस कंट्री से आ रहा है। उसके बाद अगर उस पर भी जाओगे तो वहाँ पे किस स्टेट से आ रहा है, यहाँ पे आपको टाउन सिटी किस सिटी से आ रहा है, किस टाउन से आ रहा है, यहाँ पे सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगा। जो यूज़र आया वो उसका जेंडर क्या है, उसका इंटरेस्ट क्या है, यहाँ पे सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और उसका एज ग्रुप क्या है, वो किस लैंग्वेज को यूज़ करता है। तो यहाँ पे एक प्रॉपर तरीके से आपके वेबसाइट पे जो भी ट्रैफिक आ रहा है, जो भी विजिटर्स आ रहा है, उनका आपको एक इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगा, जिसके जरिए आप अपने वेबसाइट को इम्प्रूवमेंट कर सकते हो। अगर आपका कोई प्रोडक्ट है तो उसे आप प्रॉपर तरीके से और भी ज़्यादा इम्प्रूव कर सकते हैं अपने ट्रैफिक को जान करके, अपने ऑडियंस को समझ करके। तो दोस्तों यहाँ से आप कम्प्लीटली एक ओवरव्यू आपको मिल गया होगा कि यहाँ से आने के बाद अगर डेमोग्राफिक्स में आते हैं तो ये सा, इन सारी चीज़ों का आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाता है। टाउन, सिटी, जेंडर, इंटरेस्ट, किस लोकेशन से आ रहा है, किस डिस्ट्रिक्ट से आ रहा है, यहाँ पे आपको सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको मैंने बता दिया कि मेनली रियल टाइम में अगर आप जाओगे तो यहाँ पे सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगा कि रियल टाइम में अभी क्या है, कितने लोग हैं, कौन से लोकेशन से आए हैं। यहाँ पे सारी चीज़ें आपको यहाँ पे भी देखने को मिल जाएगा कि किस मीडियम से आए, किस सोर्स आए, किस पेज पे अभी आपके यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि आपके वेबसाइट पे किस पेज पे सबसे ज़्यादा ट्रैफिक है, कितने लोग आपके कौन से पेजेस पे हैं, ऑडियंस क्या है, वो किस सोर्स से आया हुआ है, ऑर्गेनिक आया है गूगल में सर्च करके या फिर सोशल मीडिया के थ्रू आया है या फिर आपके डोमेन को डायरेक्ट टाइप करके आया है। यहाँ पे आपको सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से आपको कंप्लीट एक आइडिया लग जाएगा कि आपके वेबसाइट में क्या चल रहा है, कहाँ से ट्रैफिक वगैरह आ रहा है। तो यहाँ से आप इन चीज़ों को ट्रैक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ऑल अकाउंट्स आ रहा है, तो ऑल अकाउंट्स में आने के बाद आप जितने भी अकाउंट्स आओ यहाँ पे ऐड कर सकते हो। जैसे आप दूसरा अकाउंट ऐड करोगे तो यहाँ पे और भी ज़्यादा प्रॉपर्टी वगैरह आ जाएगा। तो दोस्तों सिंपली आप अगर यहाँ पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों एक आइडिया मिल गया होगा आपको कि google analytics account कैसे सेटअप करते हैं, किस प्रकार से अपनी वेबसाइट से कनेक्ट करते हैं, और एक ओवरव्यू ये भी मिल गया होगा कि किस प्रकार से हम गूगल एनालिटिक्स में अपने विजिटर्स को ट्रैक करते हैं। अभी मैं ज़्यादा डाटा आपको बता नहीं सकता क्योंकि जस्ट आपको बताने के लिए मैंने इस अकाउंट को सेटअप कराया, तो यहाँ पे अभी कुछ ज़्यादा डाटा वगैरह है नहीं, लेकिन मैं आपको आने वाले वीडियो में एक कंप्लीट ट्यूटोरियल बताऊंगा कि किस प्रकार से google analytics account को एडवांस लेवल तक यूज कर सकते हैं, किस प्रकार से हम इसे ट्रैक करते हैं, किस प्रकार से हम दूसरे को अपने वेबसाइट का एक्सेस देते हैं। उसके बाद मैं आपको ये भी बताऊंगा कि किस प्रकार से यहाँ से आने के बाद आप देख सकते हैं कि आपके वेबसाइट में क्या इंप्रूवमेंट आ रहा है, किस तरीके से कंपेरिजन का यूज करते हैं, और भी कई सारी चीज़ें, जो भी जितने भी ऑप्शंस हैं इसमें सारी चीज़ों को आपको मैं एलोबरेट करूंगा आने वाले वीडियो में। फिलहाल आई होप आपको ये समझ आ गया होगा किस प्रकार से हम google analytics account को सेटअप करते हैं, वेबसाइट से कनेक्ट करते हैं, और दोनों तरीके से आपको Google Analytics को अपने वेबसाइट से कनेक्ट करना आ गया होगा। तो आई होप आपको सारी चीज़ें समझ आ चुकी होगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें और अगर किसी भी प्रकार का डाउट हो तो कमेंट कर हमसे जरूर पूछें, या फिर आप WhatsApp Group ज्वाइन करके भी पूछ सकते हैं। WhatsApp Group का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और complete advance digital marketing free of cost of proper तरीके से सीखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर ले और WhatsApp Group का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।